आज का हमारा ये वीडियो हमारे उन व्यूवर्स के लिए हैं जो कोई कंप्यूटर सेंटर चला रहे हैं या नया कंप्यूटर सेंटर ओपन करना चाहते हैं हेलो व्यूवर्स मेरा नाम है नीतेंदर तोमर और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल तोमर इंस्टिटूट आफ कंप्यूटर आज के इस वीडियो में हम आपको बतलाने वाले हैं कि कैसे आप एक नया computer center open कर सकते हैं या आप कोई computer center already चला रहे हैं तो कैसे वहाँ पर आप अपने students को quality education दे करके online education दे करके किस प्रकार से अपने center में तेजी से growth कर सकते हैं इसके लिए हमारी संस्ता जिसका नाम है प्रियाग दास्तोमर computer education private limited franchise आफर कर रही है हमारी एक complete website है इस website में आपको बहुत सारे features मिलने वाले हैं जी हाँ features जैसे कि आप students को आसानी से register कर पाएंगे यदि एक student किसी दूसरे students को refer करता है तो students को एक price दिया जाएगा उस तरह से आपके center में बड़े ही तेजी से growth जो हो पाएगी यहाँ पर एक चीज और बतला दें जो भी certificate हमारी संस्ता के दौरा issue किये जाएंगे वो सभी private और government किसी भी vacancy में किसी भी job में जो है वो valid होंगे और वहाँ पर जहाँ पर की short term courses मांगा गया है हमारी संस्ता अभी certification course short term course जो है वो करवाती है तो पूरी website में किस प्रकार से आप हमारी website को इस्तमाल कर पाएंगे इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको computer screen पर ले जा करके चलिए देते हैं pdtc.com एक ऐसा platform है एक ऐसी website है जिसके माध्यम से आप अपने center को registered करके आप franchisee partner बनके बच्चों को quality education दे सकते हैं और साथी साथ अपने business को अपने center को grow कर सकते हैं इस website को किस प्रकार से use करना है किस प्रकार से center login करेंगे और किस प्रकार से student login किया जाएगा आज के वीडियो में मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखाए दी रहे institute login तो आपको institution login पे जाना है login पे जाने के बाद यह दी अभी तक आप franchisee partner नहीं बने हैं तो sign up option में जाकर आप यहाँ से franchisee partner के लिए form भर सकते हैं अपना नाम, अपना center का नाम, email id, password, mobile number, अपना address और अपनी city यहाँ से आप select करें और sign up button पे click करें sign up button पे click करने के बाद जो franchisee partner fees से 3000 रुपीज वो आपको pay करनी है जैसे ही आप इसे pay करते हैं उसके बाद आपने जो email id और password लिया हुआ है उस email id और password के माध्यम से आप इसे login कर सकते हैं तो चलिए login करके मैं दिखाता हूँ आपको कि किस प्रकार से आपको जो आपका page दिखाई देगा जो आपका dashboard रहेगा वो किस प्रकार से आपको दिखाई देगा यहाँ पर एक id password as a test मैंने यहाँ पर click किया है लॉग इन किया है तो जो भी center franchise partner है उनके लिए एक ऐसा dashboard रहेगा इस dashboard में सबसे पहले चीज़ जो main चीज़ है वो देख लेते हैं कि यहाँ पर यह जो referral code दिया गया यह referral code किसका है यह center की तरफ से center का referral code रहेगा आप इस referral code का इस्तिमाल करके बच्चों को add कर सकते हैं student को add कर सकते हैं और जो भी student आपके referral code से course को join करेगा या add होता है उसकी detail हमको यहाँ पर दिखाई देने लगती है जैसे आपके referral code से को student add होगा अभी मैं आपको add करके भी दिखा देता हूँ जो बच्चे यहाँ पर इस referral code से add होते जाएंगे उन सबकी detail आपको यहाँ पर referred student list में दिखाई देने लगीगी और यहाँ पर total number of student भी आपको दिखने लगेंगे कि आपने इस code के तुरू कितने बच्चे register हुए हैं तो आप इस code को आप referral code को share कर सकते हैं सब में Facebook में या अपने students को दे सकते हैं कि वो इस code के जरिये ही इस website में registered हो इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं certificate option भी दिया गया है certificate option में download here की बटन बनी है यहाँ पर जब आप download करेंगे download here certificate पर जाएंगे तो आपको जो franchise partner है उनका एक certificate यहाँ पर इस button के माद्यम से आप download कर पाएंगे जिसमें आपका center का नाम आपका address और जानकारी आपके center से related आपका जो structure जो आपका registration नमबर रहेगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कुछ इस प्रकार से यहाँ पर center का नाम होगे यहाँ address होगे यहाँ आपका registration नमबर होगे यहाँ पर डारेक्टर की seal रहेगी और यह certificate जो है आपको center के लिए दिया जाएगा यह संस्ता की तरब से रहेगा इसके बाद अब हम देखत student panel के बारे में बात करते हैं कि student panel किस प्रकार से है तो जैसे यह code है इस code को हम यहाँ पर copy कर लेते हैं और इसको हम logout कर देते यह तो था institute वाला portion इसे logout करने के बाद यदि आप अपने center में किसी student को register करना चाहते तो आप क्या करेंगे student login में जाएंगे sign up पर जाएंगे और उस बच्चे का नाम उसकी email id एक password create करेंगे और referral code में आप अपना referral code यहाँ पर enter करके sign up करेंगे तो इससे क्या होगा वो बच्चा चूकि आपका referral code है इसलिए वो बच्चा आपके dashboard में list में दिखाई देने लगेगा मतलब वो student आपकी list में आपके dashboard में add हो जाएगा ठीक ह अब बच्चे का id password जो आपने create किया हुआ है उसको आप यहाँ से sign up कर लेंगे तो यहाँ पर मैं आपको sign up करके भी दिखा रहा हूँ कि अब आप student को क्या quality दे रहे हैं यहाँ पर अभी हमने आपको student manage करने के लिए कि आपके हाँ कितने student आ रहे हैं उसके लिए एक center के जो referral code मिलेगा तो यदि student आप किसी student आपके हाँ का जो है वो add होता है आप उसे भी किया सकते कि भाई तुम अपने referral code के माध्यम से बच्चों को add करो जैसे ही वो किसी बच्चे को add करेगा और add करने के बाद सामने वाला व्यक्ति सामने वाला जो बच्चा जिसने add किया हुआ ह यदि वो कोई course purchase करता है तो उस student की भी point यहाँ पर बढ़ने लगेंगे ठीक है अब यहाँ पर देखिए course कैसे add करना है course add करने के लिए जैसे यहाँ पर अभी already दो course add यहाँ पर दिखा रहा है जैसे इसे मैंने add किया हुआ था यदि आपको course add करना है जैसे कोई बच्चा पर यहाँ पर दिख सकते हैं यह 45 days चेक करेंगे जो भी payment यहाँ पर दीगे यह से बाइनाव पर जाके और इसे buy कर लेंगे जैसे ही आप इसे खरीद लेंगे तो यह student के account में कुछ इस प्रकार से यहाँ पर course booked में दिखाई देने लगेगा ठीक है अब यहाँ पर दो courses है मैं दोनों के बारे में जानकारी देता हूँ कि जितने भी course खरीदते जाएंगे आप वो यहाँ पर EDF के माद्य हम से उसे पढ़ाने का काम भी करेंगे कैसे देखिए यदि computer structure की बात करते हम यह watch now में हमने क्लिक किया watch now में जाने करें कुछ इस प्रकार से सारी topics यहाँ पर दिखाई दी रहे हैं जो बच्चा इस course के अंतरगत पढ़ेगा यह ना यह course के अंतरगत topic आगए अ watch video में क्लिक करेंगे यहाँ पर उस topics related video भी play हो जाएगा और वो बच्चा इस video के माद्यम से भी इस topic को आसानी से समझ सकता है तो यहाँ पर ऐसे प्रत्यक topic को समझने के लिए बहुत आसान तरीके से यह video भी लगाए गया है ठीक है आचा इसके बाद क्या करना है यह video हो गय लेगा तो अपन बच्चे का एक टेस्ट भी कराएंगे कैसे होगा जैसे यहाँ पर watch now में जाते हैं यहाँ पर आप देखर एक टेक टेस्ट का बटन बना हुआ है तो जब बच्चे ने पूरे complete course कर लिया है तो उससे आप टेक टेस्ट में जाएंगे एक यहाँ पर छोटा certificate की बटन के माद्यम से वो student अपना certificate उस particular course का certificate यहाँ से डाउनलोड कर सकता है तो complete solution student के लिए और institute के लिए कि यहाँ पर आप यदि franchisee partner बनते हैं तो आपको एक referral code मिलेगा एक dashboard मिलेगा उस referral code के थूरू आप बच्चों को add करेंगे बच्चों को add करने के बाद बच्चों को विभिन प्रकार के courses यहाँ पर हैं जिस भी course के लिए बच्चा add होना चाहता है यदि उसे जैसे अपने पास basic के बच्चे आते हैं गर्मी की चुटियों में computer basic कोई करना चाहता है तो आप उन्हें computer ms office का course करवा सकते हैं word, powerpoint, excel, outlook बच्चों का express, english typing, hindi typing, ms access, dtp का course, photoshop, page maker, coral, जो भी course बच्चा करना चाहता है उस course को आप उस student के login ID से login करें, dashboard में जाके उस course को add कर दें और add करने के बाद उस courses related topics, videos, ebook, सारी की सारी उसको वहाँ पर dashboard में दिखाई देने लगेगी जिससे बच्चा बहुत अच्छे से उसको एक exam देगा, test देगा, जो कि online ही होगा और test देने को जैसे ही वो pass करता है तो उसे certificate भी वहीं पर generate होके मिल जाएगा इससे best जो application है अब तक मैंने online तो नहीं देखी है तो आप भी चाहें तो सरच कर सकते हैं कि यदि एक ऐसा platform आपको कहीं पर मिल जाए तो ये बहुत ही अच्छा platform है, student के लिए भी और computer center के लिए भी क्योंकि उनके लिए computer center की तरफ से क्या होगा ये growth लेकि आएगा computer center में क्योंकि एक नई चीज है जो अब तक बच्चों को नहीं मिली है तो देखा आपने किस प्रकार से आप हमारी इस संस्ता की website में बड़ी ही आसानी से स्वयम register होकर के as a franchisee partner और उसके बाद student को register करके कितनी आसानी से उन्हें certification course जो है करा सकते हैं यहां पर आपको मिलने वाला है complete package एक quality education का तो जल्दी से जाएए वीडियो के description में जाकर के हमारा franchisee partner बनिये तो link वीडियो के description में है